हाई गाईज वल्कॉम बैक आप सबी का अपने चैनल पे बहुत ही ज़्यादा सुवागत है गाईज आज की इस वीडियो में हम बात कहने वाले हैं अपने पूराने आईफोन में कैसे डाउनलोड और इंस्टॉल कर सकते हैं जैसे कि आप सबी को पता है जो कॉल रेकॉर्डिंग का फीचर है वो आईज 18.1 के अपडेट में देखने का मुलता है और यहाँ पर मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कैसे आपको कॉल रेकॉर्डिंग का फीचर आईफोन XR, आईफोन XS, आईफोन 11, 12 और 13, 14 सीरीस की उपर कैसी नेबल करना है वीडियो को कम्प्रेट वाच करना अगर आप सभी भी कॉल रेकॉर्डिंग का फीचर चाहते हैं अपने किसी भी आईफोन पर इस मेथड़ को जरूर पूरा फॉलो कर लेना वीडियो को करते हैं स्टार्ट बिना किसी देरी से, फर्स्ट फॉल गाईज मैं आपको चेक कर वा देता हैं कौन सा आईउस वर्जन में करेंटली आईफोन XR पर यूज़ कर रहा हूं इस सबसे पहले आपको करना काएगी सिंपली अपने डिवाइस की सफारी ब्राउजर को ओपन करना है और यहां पर अपको टाइप करना है बीटा डॉट एपल डॉट कॉम तो जैसे ही यहां पर सँर्च करोगे तो आपको वाइफाइ कनेक्शन को यूज़ करना है यूज क यहां पर आपके face id यूज करनी है आपको जैसे आप अपने face id यूज कर लोगे तो यहां पर आपको done का option शो हो जाएगा और यहां पर फिर से loading शो करेगा guide for beta software अब आपको यहां पर enroll करना है अपने iOS device को दोच इस तरीके से जैसे tap करोगे आपको open beta updates की उपर tap कर दिना है जैसे यहां पर open beta updates को select करोगे आपके सामने option शो करेगा iOS 18 का public beta और iOS 18 का developer beta update तो आपको यहां से iOS 18 के developer beta update को select कर दिना है तो यहां पर आपको back चले जाना है जैसे back चाहो के आपके सामने iOS 18.1 का beta 4 update शो होना start हो जाएगा so guys so iOS 18.1 का beta update है वो only iPhone 15 pro series support करती थी बट एपल ने अपरे पुराने devices के लिए भी यह जो update है include कर दिया है तो guys यहां पर आप पढ़ सकते हो this beta update includes an initial set of features powered by Apple intelligence और Apple intelligence का भी feature शायद आपको इस device पे देखने को मल जाएगा so इस तरीके से आप अपने iPhone XR, XS, iPhone 11, 12, 13, 4 in series में iOS 18.1 के beta 4 update को download और install कर सकते हो तो आप देख सकते हो यह कोई भी photo नहीं है तो यह settings के application open है loading ले रहा है तो यह बिलकुल accurate है तो इसमें आपको call recording का feature भी देखनी को मलने वाला है so next video में हम cover करेंगे आप कैसे use कर सकते हो call recording के feature को अपने किसी भी iPhone पे कैसे call recording का जो feature है वो काम करता है अपने इन पुराने devices पे so video को ज़रूर लाइक करें so आने वाली videos के लिए अपने channel को subscribe कर लें so thanks for watching, thank you so much